Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे आलू की चटपटी सी सब्जी। आप विश्वास नहीं करेंगे कि ये सब्जी हम bina pyaz lahsun tamater के बनाएंगे, फिर भी इतनी चटपटी और swadisht बनाएगी। इस अगर आपने इसको रोटी पूड़ी पराठा के साथ खा लिया तो आपका खाने का स्वाद दुगना हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस सब्जी को किस तरह से बनाऊंगी मैं। सबसे पहले एक मसाला तैयार करेंगे। खाली कटोरी ली है, धनिया पाउडर, मिर्ची, हल्दी और साथ में मैंने लिया है गरम मसाला। तो सबसे पहले हम एक छोटी चम्मच भर के इसमें धनिया डालेंगे। धनिया डालने के बाद आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच हल्दी। इसके बाद हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। आधी छोटी चम्मच से कम गरम मसाला जाएगा, मतलब वन फोर्थ टी स्पून ही समझ लीजिए। इसके बाद हम थोड़ा सा दो तीन चम्मच इसमें पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी मत डालना। और इसका एक पतला सा घोल बना लेंगे। तो एकदम पतला सा घोल बनता है इसका, इसमें लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। इसको अच्छे से आप घोल लीजिए। अब इसको हम साइड में रखेंगे और इसके बाद हम गैस ऑन करके कढ़ाई रख देंगे। उसमें हम डालेंगे ऑयल। तो इसमें मैंने डाला है ढाई टेबल स्पून ऑयल। और ऑयल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जीरा। तो इसमें जाएगा आधी छोटी चम्मच जीरा। और जीरा जब अच्छे से तड़क जाएगा उसके बाद एक हरी मिर्च मैंने बारीक बारीक काट कर डाल दी है। इसके बाद में हम इसमें जो मसाला हमने तैयार करके रखा था वो हम डाल देंगे। और इस मसाले को हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका तेल सेपरेट नहीं हो जाए। मसाला अच्छे से भूनना इसलिए ज़रूरी है, अगर आप इसे नहीं भूनेंगे तो हल्दी की कच्ची खुशबू पूरी सब्जी में आ जाएगी। तो इसको बहुत अच्छे से भूनिए। ये देखिए मैंने कितने अच्छे से भूना है इसको। इस तरह से इसको भूनना है। इसके बाद हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे। ये मैंने तीन चार आलू उबाल लिए थे और इसको छील लिया है मैंने। तो ये मेरे पास रखे हुए थे आलू। तो अगर आपके पास आलू रखें तो दस मिनट में सब्ज़ी बन जाती है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। comment बॉक्स में भी लिखकर बताइए recipe आपको कैसी लगी। तो इस तरह से मैं आलू को मोटा मोटा तोड़कर डालूंगी। तो देखिए इस एक गलती हो गई, कैमरा दो मिनट के लिए पॉज हो गया और मैंने वो रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया। तो मैंने कुछ भी नहीं किया था, आलू डाल के चलाकर और उसमें एक गिलास पानी डाल दिया था। तो उसके लिए मैं आपसे तहे दिल से माफ़ी मांगती हूँ। दो मिनट के लिए कैमरा पॉज हो गया था। और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे।
और नमक डालने के बाद में इसमें उबाला आएगा। थोड़ा सा हम अमचूर डालेंगे ताकि इस सब्जी को एक खट्टापन मिल सके। और इसको अभी हम अच्छे से चला देंगे। तो इस तरह से आप इसे चला दीजिए। थोड़ा धनिया डाल देंगे। तो जो मैंने आलू मसल के डाले थे उसमें कुछ आलू मैंने बहुत ही ज़्यादा मसल दिए थे ताकि ये जो रसे वाली सब्जी है इसको ग्रेवी को एक गाढ़ापन मिल सके। तो ये मैंने कम से कम पाँच छः मिनट इसको उबाला है। जितना आप उबालेंगे उतना टेस्ट चढ़ेगा इसमें। तो देखिए सब्जी बनकर तैयार हो गई है। तेल भी एकदम सेपरेट हो गया और एक अच्छा सा लाल कलर आ गया इसमें। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया, इसको पूरी रोटी पराठा के साथ आप खा सकते हैं। इवन प्लेन चावल के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है। बहुत चटपटी है, हल्की सी खट्टी है, बहुत tasty swadisht sabji है। मेरे कहने पर एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। पास से देखिए कितनी tasty sabji बनी है, जबकि हमने इसमें ना प्याज डाला है, ना लहसुन डाला है, ना टमाटर डाला है, तो भी ये सब्जी बहुत स्वादिष्ट है। थोड़ा सा धनिया डालेंगे ऊपर से। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.